नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the level ten study में। आज हम 15 अप्रैल 2021 की जो भी न्यूज़ हैं उसको हम डिस्कस करेंगे। आज की फर्स्ट न्यूज़ है government launches community mental health digital platform Manas. Government के द्वारा लॉन्च किया गया एक community mental health digital platform और इस डिजिटल प्लेटफॉर्म का नाम मानस है। ये एक कम्युनिटी मेंटल हेल्थ है। इसको मेन, इस ऐप का जो मेन एम है वो ये है कि प्रमोट करना, बढ़ावा देना wellbeing across age group, सभी एज ग्रुप में स्वस्थ स्वास्थ्य को बढ़ावा देना इस ऐप का जो है वह मेन एम है। जो प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के प्रोफेसर के विजय राघवन, इन्होंने वर्चुअली मानस को लॉन्च किया। याद रखना, promote wellbeing across age group मतलब मेंटल हेल्थ के लिए यह प्लेटफॉर्म तैयार किया गया है। मानस की फुल फॉर्म जो है वो है mental health and normalcy augmentation system. ये एक नेशनल प्रोग्राम है प्राइम मिनिस्टर की साइंस, टेक्नोलॉजी और इनोवेशन एडवाइजरी काउंसिलिंग का। इस प्लेटफॉर्म पर जो डेटा होगा वो कॉम्प्रहेंसिव होगा, स्केलेबल होगा and national digital wellbeing platform है ये। ठीक है, पूरी तरह से ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जिसे डेवलप ही इसीलिए किया गया है ताकि इंडियन सिटीजन्स की जो वेलबींग है, जो स्वस्थ स्वास्थ्य वगैरह है, ठीक है, उसके बारे में जो इन्फॉर्मेशन है वह प्रोवाइड करवाई जा सके। अगली न्यूज़ है United States President Joe Biden call the Russian President Vladimir Putin to reduce tension stirred by a Russian military buildup on Ukraine's border. यहाँ पर बात की जा रही है कि यूएसए के जो प्रेसिडेंट हैं जो बिडेन, उन्होंने रशिया के जो प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन को बुलाया है, ठीक है, बात करने के लिए, ताकि जो टेंशन है रशिया और यूक्रेन के बीच में उसको जो है वह कम किया जा सके। ठीक है, बिडेन ने propose a summit to tackle this dispute. इस डिस्प्यूट को टैकल करने के लिए उन्होंने एक समिट जो है वह प्रपोज किया। रशिया सीज्ड, यहाँ पे कुछ हम बैकग्राउंड की बात कर रहे हैं तो Russia seized Crimea from Ukraine in 2014। Russia ने जो है वह यूक्रेन का जो क्रीमिया है उसको छीन लिया था 2014 में। And fighting has increased in recent week in eastern, और दोबारा से जो है दोनों के बीच में यूक्रेन और जो रशिया है उसके बीच में दोबारा से फाइट शुरू हो गई। Where government forces have battle Russian backed separatist. अब यहाँ पर बात की जा रही है कि ये सेवन ईयर का कन्फ्लिक्ट जो है इसके अंदर चौदह हज़ार लोगों की जो है वो अब तक डेथ भी हो गई। यहाँ पर हम मैप भी थोड़ा डिस्कस कर लेंगे यूक्रेन, रशिया और इनके बारे में। ये आप लोकेशन देख सकते हैं।
ठीक है, ये है यूक्रेन, ये है रशिया, देन आपको ये क्रीमिया है, ये रहा, ठीक है, जिसे रशिया ने छीन लिया था यूक्रेन से। तो यहाँ पर हम कुछ रिवर्स वगैरह की भी बात कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम सबसे देखेंगे एक प्रिपेट नाम का एक मार्शेस है, एक्चुअली वो बेलारूस में है, ये बेलारूस है, ठीक है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ठीक है, प्रिपेट ये वाला, ये एक रिवर है जो कि आगे जाके नीपर रिवर में मिल जाती है। नीपर रिवर जो है वह यूक्रेन की सबसे महत्वपूर्ण रिवर है, ये रही नीपर रिवर, ठीक है। यहाँ से इसी नीपर रिवर पर जो है वह यूक्रेन की जो कैपिटल है वो इसी के तट पर स्थित है, नीपर रिवर की, ठीक है। और नीपर रिवर जो है वह कहाँ पर गिरती है, वो ब्लैक सी में जाके गिर जाती है नीपर रिवर, ठीक है। तो ये जो है यहाँ पर आपको एक जो दिख रहा होगा प्रिपेट, ठीक है, इसे एक्चुअली बोला जाता है प्रिपेट मार्शेस, ठीक है, जल जमा। ये क्या है, बेलारूस से होते हुए यह यूक्रेन में आता है, फिर यह ये जो नदी है यह नीपर नदी के अंदर मिल जाती है। तो इनके द्वारा जो जल जमाव जो मार्शेस बनता है, ठीक है, प्रिपेट रिवर के द्वारा, ये यूरोप का सबसे बड़ा मार्शेस रीजन है, ठीक है। ये याद रखना कि जो प्रिपेट जो रिवर के द्वारा प्रिपेट और नीपर की, जिसे नीपर की क्या बोलते हैं, ट्रिब्यूटरी बोलते हैं, एक सहायक नदी बोलते हैं, उसके द्वारा जो मार्शेस या जल जमाव बनता है वह यूरोप का सबसे विस्तृत जल जमाव क्षेत्र है। कहाँ कहाँ बनता है वो, जो कि बेलारूस और यूक्रेन दोनों में है। नेक्स्ट हम बात करेंगे डोनबास पूरा जो रीजन है उस रीजन की बात करेंगे। तो डोनबास रीजन जो है वो कौन-कौन सी नदियों से बनता है, एक तो ये नीपर नदी हो गई, एक आपको यहाँ पे दिखेगी डोनेट्स रिवर, ठीक है। तो यहाँ पर यूक्रेन में डोनेटस एवं नीपर नदी बेसिन रीजन को डोनबास प्रदेश कहते हैं, जो कोयला भंडार के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यहाँ पर बिटुमिनस और एंथ्रासाइट कोयला पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे कीव रिवर की, मैंने आपको बताई थी, इसको याद रखना कि जो यूक्रेन की जो कैपिटल है कीव, वह नीपर नदी के तट पर स्थित है, ठीक है। और यहाँ पे आप देखना काला सागर में यहाँ पर एक ना इनका पोर्ट भी है यूक्रेन का, ओडेसा पोर्ट बोलते हैं इसे, ठीक है। ये यूक्रेन का महत्वपूर्ण बंदरगाह है, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्रीमिया आप देख रहे होंगे, ये क्रीमिया पेनिनसुला, यहाँ पर आपको एक कर्च मिलेगा और ये जो स्ट्रेट है ना यूरोप और क्रीमिया के बीच में, इसे भी स्ट्रेट ऑफ कर्च बोलते हैं। तो ये जो कर्च है यह वैनेडियम भंडार के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। ये कहाँ पर है, यूरोप का जो क्रीमिया पेनिनसुला है वहाँ पर। नेक्स्ट उसके बाद हम नीपर रिवर के बारे में थोड़ा सा और देखेंगे। ये रही नीपर रिवर, ठीक है। तो नीपर नदी जो है यह बाल्देई जो पूरी माउंटेन रेंज है निकलने के बाद यूक्रेन की महत्वपूर्ण नदी है, जो रूस यूक्रेन में प्रभावित होते हुए, ये रूस में रूस में भी प्रभावित होती है और यूक्रेन में भी, ठीक है, जो रूस और यूक्रेन में प्रभावित होते हुए काला सागर में गिरती है। इस नदी के तट पर देश की राजधानी कीव तथा निप्रोपेट्रोव्स्क एक शहर है, ठीक है, और इसकी प्रिपेड जो है वो क्या है, इसकी सहायक नदी है। यहाँ पर हमने बात करी, ठीक है। यहाँ पर हम ना इसकी भी बात करेंगे एक रशिया की। मुझसे एक स्टूडेंट ने पूछा था कि डॉन रिवर जो है वो कहाँ पर गिरती है।
तो जब हम रशिया में, हम स्पेशली यूरोप का जो रशिया है, क्योंकि जो रशिया है वो दो कॉन्टिनेंट में डिवाइडेड है, एशिया और यूरोप। तो यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर आपको डॉन रिवर दिखेगी, जो मैंने हाईलाइट भी की हुई है, यहाँ पर ये डॉन रिवर है। तो जो डॉन रिवर है ना, वो सी ऑफ अजॉब में गिरती है, ठीक है। एक नदी यहाँ पर रशिया की यूरोप में जो नदी है वो है वॉल्गा नदी, ठीक है। वॉल्गा नदी जो है वो कैस्पियन सी में गिरती है। तो यहाँ पर आप याद रखना कि जो डॉन रिवर है वो सी ऑफ अजॉब में गिरती है, ठीक है, और वॉल्गा जो है वो कैस्पियन सी में गिरती है। और यहाँ पर ये आप देख सकते हैं स्ट्रेट ऑफ कर्च, ठीक है, ये ये रशिया है और ये क्या है, यूक्रेन है। ये हमने कुछ लोकेशंस की बात कर ली है मैप में यहाँ पे, ठीक है। अगली न्यूज़ है प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस की एक्चुअली ये रिलीज़ है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा जो है वो ग्रीट्स किया गया पीपल को, असम के लोगों को, ठीक है, उनके जो फेस्टिवल न्यू ईयर का जो फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है बोहाग बिहू पर। उसके अलावा केरला और जो मलयालीस हैं, ठीक है, उनको विशु के ओकेज़न पर जो है सबको जो है शुभकामनाएं दी। नेक्स्ट यहाँ पे आपको ये याद रखने हैं मेन चीज़, विशु कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है, केरला में, ठीक है। बोगा बिहू कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है, असम में। इसके अलावा तमिल जो लोग हैं, ठीक है, उनको पुथांडू, ठीक है, पुथांडू के ओकेजन्स पर सबको ग्रीटिंग्स किया, मतलब सबको हार्दिक सब शुभकामनाएं दी, ठीक है। Tamil sister and brothers in Tamil Nadu and across the world, जितने भी तमिल लोग रहते हैं उनको पुथांडू के फेस्टिवल के ओकेजन पर जो है सबको शुभकामनाएं दी। उसके अलावा उड़ीसा, ठीक है, उनका जो उड़िया न्यू ईयर जिसे बोला जाता है महाविषुबा पन्ना संक्रांति, तो उन लोगों को भी इन्होंने ग्रीट्स किया, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखने वाली बात यह है कि उड़ीसा के अंदर क्या सेलिब्रेट किया जाता है न्यू ईयर पे, महाविषुबा पाना संक्रांति। देन उसके बाद अगर तमिलनाडु की बात करें तो यहाँ पर जो तमिल लोग होते हैं वो सेलिब्रेट करते हैं पुथांडू, केरला में विशु और असम के अंदर जो है वो बोहाग बिहू। अगली न्यूज़ है prime minister Modi pays tribute to Baba Saheb Ambedkar on his one thirtieth birth anniversary. एक सौ तीसवीं बर्थ एनिवर्सरी बाबा साहब अंबेडकर की जो है उस पर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने उनको श्रद्धांजलि दी। ये, ये जो डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर जो थे वह 14 अप्रैल 1891 में जो है वो बॉर्न हुए थे। यह एक इंडियन जूरिस्ट थे, economist, politician, social reformer, campaign, मतलब ये रिफॉर्मर्स थे, ठीक है। इन्होंने कैंपेन किए थे सोशल डिस्क्रिमिनेशन के अगेंस्ट, हमेशा सपोर्ट करते थे वुमेंस और वर्कर्स के राइट को। ये डाइड हुए थे 1956 में, ठीक है। इन्हें इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्किटेक्ट कहा जाता है। 1990 में इन्हें भारत रत्न से नवाजा गया। यहाँ पर कुछ और भी इंफॉर्मेशन है उनके बारे में हम वो भी देख लेते हैं।
ठीक है, इन्हें मॉडर्न बुद्धा कहा जाता है, ठीक है। और ये जो टाइटल था मॉडर्न बुद्धा, वो उन्हें महंत वीर चंद्रमानी के द्वारा दिया गया था, जो कि एक ग्रेट बुद्धिस्ट मॉन्क थे, ठीक है। चेयरमैन ऑफ और जो डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर जो थे, ठीक है, उन्हें कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के जो ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन थे, इन्हें father of the Indian constitution कहा जाता है। इन्होंने मतलब बॉम्बे प्रेसिडेंसी कमेटी, कमेटी जो कि काम कर रही थी साइमन कमीशन पर 1925 में, उसमें पार्ट लिया था, ये उसके पार्ट भी थे, ठीक है। याद रखना साइमन कमीशन की कमेटी के ये पार्ट थे, प्रेसिडेंसी कमेटी के, ठीक है। ये स्टैब इन्होंने स्टैब्लिश की थी बह-, बहिष्कृत हितकरणी सभा, ठीक है। ये याद रखना कि इन्होंने, अ, इस्टेब्लिश की थी एक पार्टी बहिष्कृत हितकरणी सभा, जो प्रमोट करेगी, ठीक है, education, social, economic improvements among the Dalit, ठीक है, ठीक है। उन्होंने एक सभा एक तरह से, तो ये समझ में आ गया होगा। इन्होंने स्टार्ट करी थी कुछ मैगजीन्स, मैगजीन्स के नाम भी आप याद रखना, Mook Nayak, equality Janata and Bahishkrit Bharat. Poona pact agreement जो था वह साइन हुआ था गांधी जी और अंबेडकर के बीच में, जब रिजर्वेशन इलेक्ट्रोड की बात की जा रही थी, ये उसकी टाइम की बात है, जब, जब बाबा साहब अंबेडकर जो थे वह दलित को रिजर्वेशन के साथ में थे कि उन्हें रिजर्वेशन मिलना चाहिए, लेकिन गांधी जी जो थे वह अगेंस्ट में थे। तब जो है वह गांधी और अंबेडकर के बीच में एक एग्रीमेंट साइन हुआ था, पूना पैक्ट, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है कि अंबेडकर फाउंडेड, यहाँ पे तो सभा की बात है, ठीक है, शायद मैंने पार्टी बोल दिया था, वो गलत है, ठीक है। यहाँ पर बहिष्कृत हितकरणी सभा जो है वह स्टैब्लिश की गई थी। नेक्स्ट यहाँ पर इन्होंने एक पार्टी बनाई थी जिसका नाम था इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी, ठीक है। तो बाद में इसका जो नाम था इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी का नाम शेड्यूल कास्ट फेडरेशन कर दिया था, ठीक है। Later transform into the schedule caste federation 1936। यहाँ पर एक चीज़ और याद रखना, इन्हें दो बार जो है वो इलेक्शंस लड़े थे, लेकिन ये लॉस्ट हो गए, मतलब इन्होंने जीते नहीं वो इलेक्शंस। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे इसमें, ठीक है, लॉ मिनिस्टर बने थे ये 1947 में, ठीक है। इन्होंने ये बुद्धिज्म में, ठीक है, अपने लास्ट टाइम अपने मतलब अपने जीवन के ये बुद्धिज्म में कन्वर्ट हो गए थे, ठीक है। इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ को कॉन्स्टिट्यूशन की आत्मा कहा, ठीक है। जो कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ हैं आर्टिकल 32, उसको इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन की आत्मा कहा। सेवरल बुक्स और एसे इनके द्वारा लिखे हुए हैं, जैसे कि एनिहिलेशन ऑफ कास्ट, पाकिस्तान और the participation of India, the Buddha and his Dhamma, the evaluation of provincial finance in British India, administration and finance of the East India Company. ये इनके द्वारा कुछ ऐसे और बुक्स लिखे हुए। अगली न्यूज़ जो है वो है वेट, हाँ, Ministry of Agriculture and Farmer Welfare sign Ministry of Agriculture signs MOU with Microsoft for a pilot project. मतलब यहाँ पर बात की जा रही है कि जो एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री जो है, ठीक है, और farmer welfare union ministry of agriculture, उन्होंने एक एमओयू साइन किया है माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के साथ मिलकर, ठीक है। वो एक पायलट प्रोजेक्ट चलाएँगे छः स्टेट के सौ गाँव में। जो छः स्टेट होंगे वो होंगे उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात, हरियाणा, राजस्थान और आंध्र प्रदेश। इनके सौ विलेज गाँव जो हैं उनके अंदर एक पायलट प्रोजेक्ट चलाया जा रहा है जो कि एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री और माइक्रोसॉफ्ट दोनों ने इसके लिए जो है वह एमओयू साइन किया है। इसमें क्या होगा कि डेवलप किया जाएगा एक फार्मर इंटरफेस, मतलब जो एग्रीकल्चर है उसे डिजिटल एग्रीकल्चर का यहाँ पर आइडिया जो है वह प्रमोट किया गया है ताकि जो फार्मर्स होंगे उनको एक डिजिटल प्लेटफॉर्म पर लेकर आना, ठीक है। उनके लिए फार्मर्स के लिए एक इंटरफेस तैयार करना जो कि काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट होगा, वेल ऑर्गेनाइज्ड एग्रीकल्चर होगा, जिसके अंदर post far harvest management and distribution सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी। तो इस तरह का एक पायलट प्रोजेक्ट जो है वो चलाया जा रहा है। मेनली ये काम किया जा रहा है डिजिटल डिजिटलाइजेशन लेकर आना एग्रीकल्चर के सेक्टर में। यहाँ पर टेक्नोलॉजीज यूज़ की जाएंगी फार्मिंग के लिए, प्रॉफिटेबल वेंचर्स, कई स्टार्टअप स्टार्ट किए जाएंगे, ठीक है, फार्मर्स के लिए। <clears throat> और इससे क्या होगा कि एग्रीकल्चर के अंदर जो नई जनरेशन के जो बच्चे हैं, स्टूडेंट्स हैं, लोग हैं, वो भी पार्टिसिपेट करेंगे क्योंकि वहाँ पर नई नई टेक्नोलॉजी, एक नया एक नया वे प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। ये प्रोजेक्ट जो है वो रिड्यूस करेगा इनपुट कॉस्ट को फार्मर्स की और फार्मिंग को काफ़ी ज़्यादा इजी बनाएगा। <coughs> सॉरी, ठीक है। अगली न्यूज़ है two adult one horn rhinos were recently translocated. यहाँ पर बात की जा रही है कि दो वन हॉर्न राइनो जिन्हें ट्रांसलोकेट किया गया है पोवितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से। एक्चुअली यहाँ पे थोड़ा नॉइज़ हो रहा था इसलिए मैंने वीडियो को पॉज कर दिया था, स्टार्ट करते हैं, ठीक है। दो एडल्ट वन हॉर्न राइनोस जो है वह रिसेंटली ट्रांसलोकेट किए गए हैं पवितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से लेकर मानस नेशनल पार्क में, ठीक है। और ये जो काम किया जा रहा है वह इंडियन राइनो विजन 2020 के तहत किया जा रहा है, जहां पर ट्रांसलोकेट किए गए हैं दो one horn rhino Pobitora wildlife sanctuary से मानस नेशनल पार्क में। ये लास्ट लैग था वाइल्ड टू वाइल्ड ट्रांसलोकेटेड का, जो I R B twenty twenty के तहत 22 राइनोस को ट्रांसलोकेट करना था पावितोरा पोवितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से कहाँ पर, काजीरंगा नेशनल पार्क और मानस नेशनल पार्क में। इसलिए बारह जो है वन हॉर्न राइनोस को जो है वह ट्रांसलोकेटेड करना था पोवितोरा से, जिसमें से दस जो है वो काजीरंगा नेशनल पार्क में गए और दो जो है वह मानस नेशनल पार्क में। तो ये लास्ट स्टेप्स था आई बी आर ट्वेंटी ट्वेंटी का। अगर हम इंडियन राइनो विजन ट्वेंटी ट्वेंटी के बारे में बात करें, जिसके तहत ही जो दो एडल्ट वन हॉर्न राइनोस को ट्रांसलोकेटेड किया गया है, ये जो प्रोजेक्ट जो था पूरा विजन, ठीक है, ये लॉन्च हुआ था 2005 में। इसका गोल क्या है? इसका गोल ये है कि इंक्रीज करना राइनो की पॉपुलेशन असम में, ठीक है। राइनोस जो हो वो फाउंड किए जाते हैं प्रोटेक्टेड एरिया असम में, Pobitora wild life reserve, Rajiv Gandhi Orang national park, Kaziranga national park और मानस नेशनल पार्क, इन सभी जगह पे जो है वह राइनोस को फाउंड किया जाता है, ठीक है। Great one great one horned rhino जो है वह इंडिया में ही मिलते हैं, ठीक है। और इनका जो प्रोटेक्टेड स्टेटस की बात करें तो ये आईयूसीएन की रेड लिस्ट में वल्नरेबल है, साइट्स में यह अपेंडिक्स वन में आते हैं, जबकि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के यह शेड्यूल वन में आते हैं, ठीक है। आपको ये याद रखना है कि जो वन हॉर्न राइनो जो है वो इंडिया में फाइंड होते हैं, ठीक है, और वल्नरेबल है ये आईयूसीएन की रेड लिस्ट में, बाकी का फर्स्ट फर्स्ट है 72 में एक्ट में और साइट्स में भी, ठीक है। अदर कंजर्वेशन एफर्ट्स की बात करें तो फाइव राइनो रेंजेस जो हैं, ठीक है, इंडिया, भूटान, नेपाल, इंडोनेशिया और मलेशिया, ठीक है, इन सभी ने जो है एक डिक्लेरेशन साइन किया था, the New Delhi declaration on Asian rhinos 2020 पर, ताकि जितनी भी स्पेसीज हैं राइनो की उनको प्रोटेक्ट और उनको बचाया जा सके, ठीक है। तो याद रखना द न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन जो है वह किससे रिलेटेड है, ठीक है, एशियन राइनो से रिलेटेड है। मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट, फॉरेस्ट और क्लाइमेट चेंज, इन्होंने स्टार्ट किया था एक प्रोजेक्ट, ठीक है, DNA profiles of all rhinos, जितने भी राइनोस हैं उन सभी की डीएनए प्रोफाइल्स को क्रिएट करना। नेक्स्ट पॉइंट है, नेक्स्ट जो कंजर्वेशन एफर्ट्स लिए गए हैं इंडिया के द्वारा वो है नेशनल राइनो कंजर्वेशन स्ट्रैटेजी, जो कि लॉन्च की गई थी 2019 में, जिसका मेन ये था कि जो वन हॉर्न राइनोसॉर हैं उनको कंजर्व करना। तो तीन जो है वह एफर्ट्स लिए गए हैं। यहाँ पर हम थोड़ा सा पोवितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में बात करेंगे। ये काफ़ी ज़्यादा हाईएस्ट डेंसिटी है यहाँ पर वन हॉर्न राइनोस की, मतलब यहाँ पर कई सारे जो रहते हैं, ठीक है, वर्ल्ड में, और second highest concentration in Assam after Kaziranga national park. इसे मिनी काजीरंगा कहा जाता है पावितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को, क्योंकि इसका जो वेजिटेशन और लैंडस्केप्स जो है वह काजीरंगा नेशनल पार्क की तरह है काफ़ी हद तक, ठीक है। यहाँ पर ये घर है एंडेंजर्ड वन हॉर्न राइनोसॉर का और कई अदर भी मैमल्स, जैसे कि यहाँ पर लेपर्ड हैं, leopard cat, fishing cat, jungle cat, feral buffalo, wild pigs, Chinese pangolin. 72% जो पोवितोरा सेंचुरी जो है वहाँ पर वेट सवाना ऑफ अरुंडो डोनेक्स और सच्चा हरन, मतलब यहाँ पर जो है वेट सवाना, ठीक है, एक तरह से 72% में फैला हुआ है। रिमेनिंग एरिया में वाटर बॉडीज़ है, ठीक है, पूरा जो पानी पानी है, ठीक है, जिसे water hyacinth and invasive aquatic plant, मतलब जो पानी के अंदर जो प्लांट फफूंदी टाइप से लग जाते हैं, ठीक है, वाटर हाइसिंथ एक इन्वेसिव एक्वेटिक प्लांट है, ये एक मेजर प्रॉब्लम है इस एरिया की, स्पेशली वाटर फाउल की, ठीक है, क्योंकि यह क्या बनाती है, ये वाटर सरफेस पर एक थिक मैट टाइप से बना देती है, ठीक है, परत पूरी।
ठीक है, नेक्स्ट जो है वो है register of indigenous inhabitant of Nagaland. यहाँ पर जो न्यूज़ है, आपको ये आर आई I N की फुल फॉर्म एक बार देख लीजिए, registration of indigenous inhabitants of Nagaland. यहाँ पर बात की जा रही है कि नागालैंड गवर्नमेंट जो है वह काफ़ी ट्राई कर रही है कि वह रिवाइव करे आर आई I N exercise को। ये है क्या, ये लॉन्च हुई थी जुलाई 2019 में। इसका ऑब्जेक्टिव ये है कि प्रिवेंट करना आउटसाइडर को कि वह प्राप्त जो कर लेते हैं फेक इंडिजीनियस सर्टिफिकेशन और यहाँ पर आके नागालैंड में आके जो है वो जॉब्स और गवर्नमेंट स्कीम्स का बेनिफिट लेने लग जाते हैं। ठीक है, तो इसीलिए वो बोल रहे हैं कि आप दोबारा से रिवाइव कर लेंगे हम register of indigenous inhabitants of Nagaland. ये नागालैंड के जितने भी इनहेबिटेंट्स हैं जो वहीं के लोग हैं, ठीक है, उनको दोबारा से रजिस्टर करना ताकि चेक किया जा सके कि कितने लोग जो हैं वो दूसरे स्टेट या दूसरी कंट्री से आकर वहाँ पर रहने लग गए हैं फेक जो है वह रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट बनवा कर। अगली न्यूज़ है कि Chandigarh research recently sorry Chandigarh ने अभी हाल ही में रिलीज किया है first of its kind draft cycling policy. ठीक है, यहाँ पर ये साइकिलिंग लेकर आ रहे हैं ताकि साइकिल मतलब एक अच्छा है, नॉइस नहीं होता, ठीक है, और जो कार्बन का इमिशंस नहीं होता, काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव है, हर कोई इजीली ख़रीद भी सकता है, स्पेस भी नहीं ज़्यादा लगता है क्योंकि बाकी के और जो व्हीकल्स होते हैं उनमें हमेशा पार्किंग का इशू लगा ही रहता है। ठीक है, तो the cycling path and parking facility for the same can be developed at lower cost. बहुत ईजिली आप इसका जो पाथ है, जो पार्किंग वार्किंग है साइकिल्स की, बहुत ईजिली बन जाती है। तो चंडीगढ़ ने रिसेंटली रिलीज़ की है कौन सी पॉलिसी, साइकिलिंग पॉलिसी। ठीक है, तो याद रखना ये पहली बार है जब सिटी के अंदर ड्राफ्ट किया गया एक साइकिलिंग पॉलिसी इंडिया में, जिसे ड्राफ्ट किया जा रहा है चंडीगढ़ स्मार्ट सिटी लिमिटेड के द्वारा। नेक्स्ट है केन बेतवा प्रोजेक्ट के बारे में है। ठीक है, अभी न्यूज़ ये है कि कांग्रेस की जो प्रेसिडेंट है सोनिया गांधी, उन्होंने एक रिटर्न लिख के एक document union government union environment minister Prakash Javadekar को दिया है और उन्होंने बोला है कि आप इम्प्लीमेंट मत करिए केन बेतवा रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट को। ठीक है, क्योंकि पन्ना टाइगर रिजर्व जो है वो डैमेज हो जाएगा, ठीक है, इस लिंकिंग रिवर का जो लिंकिंग केन बेतवा जो रिवर है उसके लिंकिंग प्रोजेक्ट से। स्टेट गवर्नमेंट ने, ठीक है, एस्टिमेट लगाया कि 40% ऑफ द एरिया जो है टाइगर, टाइगर रिजर्व का, ठीक है, यहाँ पे tiger reserve Panna tiger reserve है, वो, वो डैमेज हो रहा है, ठीक है, इनडायरेक्टली। बैकग्राउंड की बात करें तो यूनियन जल शक्ति मिनिस्टर गजेंद्र सिंह शेखावत जिन्होंने साइन किया था एक ट्राइपार्टाइट, तीन, तीन लोगों ने मिलकर, मतलब तीन एक तरह से एक तो मिनिस्टर्स वगैरह थे उत्तर, उत्तर प्रदेश के, मध्य प्रदेश के और यूनियन जल शक्ति मिनिस्टर, इन तीनों ने मिलकर जो है वो एग्रीमेंट साइन किया था वर्ल्ड वाटर डे पे कि वो स्टार्ट करेंगे work first major river interlinking project का, जो कि कनेक्ट करेगी केनवा एंड बेतवा रिवर्स को। जो मेमोरेंडम ऑफ एग्रीमेंट साइन हुआ था इन तीनों के बीच में, ठीक है, वो 18 साल बाद, मतलब almost 18 years after the idea, मतलब 18 साल पहले का एक आइडिया था, ठीक है, उसके बाद अब जो है उस पर जो है वो सहमति वो हुई।
यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन है, ये देखना आपके लिए ठीक है, मतलब ठीक है। बूस्ट की स्पेक्ट्स करोड़ केन बेतवा इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट का जो बजट है वो यहाँ पर ये बजट्स के बारे में बताई हुई है। केन बेतवा प्रोजेक्ट जो है वो ट्रांसफ़र करेगा जो सरप्लस वाटर है केन रिवर का बेतवा बेसिन्स में, जो कि हेल्प करेगी irrigation drought prone Bundelkhand region और उसके आसपास के एरिया को। 230 किलोमीटर का जो कंक्रीट कैनाल बनाई जाएगी जो कि पास होगी झांसी, बंडा, महोबा डिस्ट्रिक्ट से उत्तर प्रदेश के और मध्य प्रदेश के टीकमगढ़, पन्ना एंड छतरपुर डिस्ट्रिक्ट से। ठीक है, प्रोजेक्ट जो है वह बेनिफिट देगा यूपी को, एमपी को, ठीक है, वह अपनी इरिगेशन और ड्रिंकिंग वाटर की जो आवश्यकता है उन्हें पूरी कर सकता है। अगर हम हजार्ड्स की बात करें, अगर प्रॉब्लम की बात करें तो प्रोजेक्ट जो है वो इन्वॉल्व करेगा कि वह उसकी वजह से डिफॉरेस्टिंग हो जाएगी, ठीक है, और कहाँ जो पन्ना टाइगर रिजर्व है उसकी, ठीक है, ये बोल रहे हैं कि टेन परसेंट मध्य प्रदेश का जो है डिफॉरेस्टेशन हो जाएगा यहाँ पर। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है, ठीक है, ये है बेतवा, ये कनेक्ट किया जा रहा है, ठीक है, कनेक्ट यहाँ से भी हो रहा है, झांसी, टीकमगढ़, ठीक है, ये, ये, ठीक है, और ये लिंक कैनाल से भी पूरा प्रोजेक्ट है ऐसे, ठीक है, ये रहा। और ये बुंदेलखंड रीजन है, इसको पूरा इरिगेशन और ड्रिंकिंग वाटर और आसपास के एरिया को सारी सुविधाएँ प्रोवाइड की जाएंगी वाटर से रिलेटेड पर, ठीक है। अगला जो न्यूज़ है वो है नैरो लाइन सी फेरेट वन, ये गैलेक्सी है। एस्ट्रोनॉमर्स ने अभी डिस्कवर्ड किया है एक नई एक्टिव गैलेक्सी जिसे आइडेंटिफाई किया गया as a farthest gamma ray emitting galaxy, ठीक है, बहुत दूर से गामा रेस जो है वो एमिट हो रही हैं किसी गैलेक्सी से, ठीक है। तो इन्होंने मतलब यही न्यूज़ है कि, कि जो एक्टिव गैलेक्सी जिसका नाम क्या है नैरो लाइन, ये याद रखना यहाँ पर, ठीक है, narrow line Seyfert one galaxy जो कि 31 बिलियन लाइट ईयर्स अवे है, काफ़ी दूर है, ठीक है। Open us avenues to explore more such gamma rays emitting galaxy, ठीक है, ये बहुत दूर है, ठीक है, और ये मतलब ये पता चला है कि यहाँ से गामा रेस जो है वो एमिट हो रही हैं इस गैलेक्सी से। They found a unique object that emits high energy gamma rays located at a high redshift, जो आइडेंटिफाई की गई है gamma rays emitting N L S one galaxy से, ठीक है, वह स्पेस में एक रेयर एंटिटी है, मतलब होती नहीं है ये, ठीक है, रेयर कभी-कभी होने वाली एक, मतलब एक एंटिटी है। न्यू गामा रेस एमिटिंग जो हो रही है एन एल एस वन से was formed when the universe was only about, मतलब यहाँ पे ये बताई जा रही है कि इस गैलेक्सी गैलेक्सी से जो रेस निकल रही है वो 4.7 बिलियन ईयर्स ओल्ड, मतलब ये जो गैलेक्सी है, ठीक है, और current as compare its current age of about, और आज की बात करें तो इसकी जो एज है वो 13.8 बिलियन ईयर्स है। इस तरह से यहाँ पे मतलब ये इन्फॉर्मेशन नहीं, बस ये याद रखना है एन एल एस वन जो गैलेक्सी है, ठीक है, नैरो लाइन सी फर्थ, ठीक है, इसकी पूरी फुल फॉर्म है, ये यहाँ से गामा रेस जो है वो इस गैलेक्सी से एमिट हो रही हैं, तो ठीक है, ये डिस्कवर्ड किया गया है।
और इसी के साथ आज का current affairs यहीं समाप्त होता है। Thank you so much.